हलो एबरीवन वेलकम टू चेतनाज लाइफस्टाल फ्रेंड्स आज मैं आप सभी की साथ में एक लिप बाम का रिव्यू शेयर करने वाली हूँ जो की है लेक में लिप लव, लिप केर, लिप बाम एंड जो ये है 22 आवर्स मॉश्टर आपके लिप्स को करता है and SPF 15 इसके साथ में आपको मिलेगा और ये Made in India प्रॉडक्ट है और इसका जो MRP है वो है 50 ग्राम and इसकी जो क्वांटिटी है वो है 4.5 ग्राम इसकी क्वांटिटी है and ये इस तरह की पैकेजिंग में आता है काफी कलरफुल इसकी पैकेजिंग है and इसमें जो मैंने shade लिया है वो है cherry and अब मैं आपको इसे अपने lips पर apply करके दिखा देती हूँ इस तरह से ये product आता है ये है ये product and इसका जो ये cap है उसके बाद में इस तरह से ये product आपको दिखाई देगा और ये इस तरह से नीचे से आप इसे खोल सकते है इतनी quantity में आपको ये मिलेगा product और इसे काफी साउधानी से ये मैंने आप सभी को दिखाने के लिए open किया है कहीं बार ये tool भी जाते है तो इसे बहुत ही ज़्यादा साउधानी से खोलें और ये product इतना sufficient है अभी मेरे लगाने के लिए ये इस तरह से आपको मैं आपको लगा करके दिखा देती हूँ बहुत ज़्यादा light इसका shade है super pigmented नहीं है ज़्यादा color इसके अंदर नहीं है cherry shade मैंने लिया है इसका and अब मैं इसे आपको lips पर apply करके दिखा देती हूँ और आप देख सकते हैं इसका look काफे अच्छे तरीके से ये moisturize कर देता है lips को and मैं इसे काफे time से लगा रही हूँ और जैसा कि इसमें लिखा है कि ये 22 hours तक आपके lips पर moisture बना कर रखता है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है 22 hours बहुत ज़्यादा होते है and जो इसमें लिखा हुआ है ऐसा तो ये बिल्कुल भी नहीं करता है मेरे जो lips है वो 3 hours के बाद में ही dry होने लग जाते हैं और मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इसे reapply करना पड़ेगा and ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि ये 22 hours तक आपके lips को moisturize करेगा और winter में तो ये बिल्कुल भी moisturize नहीं करेगा I think ये summer में 22 hours तक आपके lips को secure कर सकता है and इसके अंदर 15 SPF इसमें आपको मिलेगा और इसका जो price 150 rupees है and 4.5 gram इसकी quantity है तो price के according इसकी quantity काफी है और आपके ये जो lip balm है काफी time तक आपके चल जाएगा और इस तरह का इसका ये shade है तो overall ये ठीक ठाक product मुझे लगा ऐसा कोई कमाल का product मुझे नहीं लगा है ये और आप अगर other lip balm में अगर आपको अच्छे lip balm मिलते हैं तो आप उन्हें भी try कर सकती है बायोटिक का lip balm भी अच्छा आता है मैबलीन का lip balm भी अच्छा आता है और मुझे तो ये product average ही लगा और आप इसे चाहे तो purchase कर सकती है और दोस्तों अगर आज का ये review video आपको अच्छा लगा है तो like जरूर कर दीजेगा और मेरे चनल को subscribe करना तो बिल्कुल भी ना भूलिए अच्छा ना भी आता है